नमस्कार दोस्तों, उमीद करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे, आज जब मैं पाड़ों में बैठा हूँ यहाँ पर ट्रेकिंग करके काफी उपर आया हूँ, तो यहाँ पर आने के बाद मैंने जब ध्यान लगाया, तो बहुत सारे विचार देखो आदमी के मन में चल पर आज मैंने कुछ विचारों को बहुत पारी किसे फिर तुबार से महसूस किया, और जब इन विचारों को महसूस किया, तो मुझे लगता है कि इन विचारों को मैं आपके साथ शेयर जरू करूँ, अगर समय हो, तो सुनने का मन हो, तो प्लीज मुझे दो-ती मिनट तक म बहुत ध्यान नहीं देते बच्चों, मेरे दोस्तों, कई बर हम वर्ड्स पे वाके में ही ध्यान नहीं देते कि किस तरीके कि शब्डों का प्रियोग हम उपने जीवन में कर रहे हैं, अपने लिए ही नहीं, बलकि औरों के लिए भी, पर एक बात आपको कहूं, यह विचार ह ही है, जो हम सब को ताकत देते हैं, और यह विचार ही है, जो हम सब से ताकत छीन लेते हैं, मैं इसका बहुत अच्छा उजहान देता हूं, दो गुरूप हैं, दो गुरूप हैं हमारे, और उसमें से ट्रेकिंग को लेके बात होगी, कि चलो आज ट्रेकिंग करते हैं, अब ट्रेकिंग में दो विचार है एक गुरूप कहता है यार कैसे करेंगे इतनी उपर तक जाना है कितना हार्ड एस पे चड़ना नहीं यार दिक्कत आ जाएगी तंग हो जाएगे एक गुरूप महीं पर कहता है कि यार यहां पर आये मज़ा करने के लिए चलो चड़ेंगे ना चलो करते हैं अब जब तक मैं पहले वाले गुरूप की बातों को सोच रहा हूँ तो मेरे मन में विचार है कि सच में यार बड़ा मुश्किल है पाड़ो पर जैसे मैं दूसरे गुरूप के बारे में सोचता हूँ कि चलो यार चड़ेंगे यार चड़ना क्या है चड़ ज है, मैं हमेशे एक बात कहता हूं हो सकता है कि यह वर्ड जो यूज़ करने जा रहा हूं कि वह वर्ड आपके जिवन का बहुत शब्ड हो और हूँ सकता है इस शब्ड का प्रियोग आप हर यूकर किसी वैक्ती के लिए और हो ये भी सकता है कि शब्द की मदद से आप खुद अपने आपको और साती साथ अपने सातियों को मोटिवेट करने की कोशिश भी करते हों वो शब्द है कोशिश कहते कोशिश करनेवालों की कभी हार नहीं होती मुझे नहीं लगता मैं नहीं जानता सच में, कि आप मेरी बात से अग्री करेंगे नहीं करेंगे, पर मैं इतना जानता हूं कि ये शब्द अपने आम में कमजोर वड़ है, अगर आप ये कहते हैं, कि कोशिश करते हैं, तो कहीं न कहीं आपने स्टार्टिंग में ही एक बात कह दी, कि चलो इसमें होने की संभावना 100% है अगर सोचो मैं आपको यही शब्द के साथ कहूँ कि चलने की कोशिश करो तो आपको बड़ा अश्यरी होगा चलने की कोशिश कैसे कर सकता हूँ मैं तो चलूँगा मैं तो चल ही पाऊंगा मैं तो चल ही लूँगा पर सोचो अगर यही उस व्यक्ति के लिए किया, जिसका पैर टूटा हुआ है, पैर में बहुत भेंकर चोट लगी है, पैर हिल तक नीरा, ओप्रेशन हुआ है, और मैं कहता हूँ आप चलने की कोशिश करो, यहाँ पर देखिए, मैं जो कहने वाला हूँ इस बात को, और वो जिसको चोट लगी है कि दोनों वेक्तियों के मन में एक विचार तो है, पता नहीं चल पाएगा, नहीं चल पाएगा, बच्चो, जब हम किसी भी काम को लेकर डाउट होता है न, तब ही ऐसे कमजोर शब्दों का परियोग करते हैं, यार कुछ भी करो, कमजोर शब्दों का परियोग मत करो, क्यो इस शब्द ही तो है, मानो, एक वेफसाई, एक बिजनस में करना चारा हूँ, एक वेफसाई, एक बिजनस में करना चारा हूँ, उस बिजनस के लिए मैं अपने साथ, अपने साथियों को लेके आता हूँ, और मैं अपने साथियों को कहता हूँ, चलो यार, एक वेफार करने क के कोशिश करते हैं देखते हैं ट्राइ करते हैं क्या पता कामियाप हो जाएं अगर यही पर इन्हीं इस शब्दों को मैं बदल कर अपने दोस्तों को इक हूँ जार एक बिजनस को शुरू करते हैं और देखो विश्वास के साथ कहता हूं कि बिजनस बहुत बढ़िया चलेगा और मज़ा आ जाएगा अब सच में गर्व करोगे कि इस बिजनस के साथ हम जुड़े हैं आप यहा की मेरे स्टूइंट कियो मेरे बड़े मेरे आसपास के सबी लोग घो भी मुझे सुन रहे हैं मैं सच में चाहता हूं कि आप ऐसे शब्दों का परियूँग मत करो जिन शब्दों से आप खुद भी टूपते हो और आपके आसपास के साथे भी तुखते हैं अगर आपका मन है कि गौर्मेंट जॉब मुझे लेनी है तो आप ये मत कहो कि मैं कोशिश करता हूँ मैं कोशिश करूँगा एक इस सैंप को निकालने की अब इस विश्वास के साथ कहिए कि यह जो स्लेबस मेरा है इस स्सलेबस को मैं बहुत अच्छा तियार करूँगा अपने ऐसे साथियों के साथ तियार करूँगा मैं ऐसे टीचर्स को ढूड़ूँगा जो मुझे मदद करेंगे, चलूँगा मैं पर मेरी मदद के लिए मेरी दुनिया मेरे साथ आजाए अच्छे शब्दों का प्रियुकर हूँ एक कानी के साथ बात को खतम करता हूँ एक राजा था उस राजा के पास एक बहुत अच्छा सैनेपती था और उस सैनेपती जो था उस सैनेपती को अगर मैं आपको बात बहुंसरी सेना हम पर आकर्बन करने जा रही है। वो बहुत बहुत विशाल है। बहुत विशाल है और वो सच मेए हमें हरा देगी। और एक ऐसे सेना पती ने इस बात को कहा कि जो आज तक युद்ध नहीं आ रहा था। पहली बार हाडने का डर हो गया डर होती ही मन में से विश्वास चला गया ये डर सबसे पहली चीज है जो आदमी को खाता है सच मैं चलो हो गया तो उसने महराज के पास गया और जाके का कि महराज मुश्किले इस पास जीत पाना और मैं जीवन में कभी हारना पसंद नहीं करता तो इसलिए मैं युद को नहीं लड़ूँगा और सेना हम पराक्मन करने ही वाली है ये बास अच्छे आने वाले कुछी दिनों में ऐसा होगा और ये कहके सेना पती चला गया राजा बहुत दुखी हुआ परजा थी पुरा राज महलता वो खुद था उसका परिवार था उसको लगा कि इस पर क्या होगा कैस सब कुछ कटम होने वाला है तो राजा जी एक सादू संद के पास कभी जाय करते थे तो उन सादूसन्द के पास वो दुबार से गए, उन्होंने राजा ने सारी बाते शेर की, उस शेर करने के पास सादूसन्द समझ गए, वो मातमा पुरुष जो इस बात को सुन रहे थे वो समझ गए, उसने का राजा एक काम करते हैं, कल अपनी सेना के साथ आओ, और नदी क उस पार वो सेना खड़ी है जिस पर तुम पर आकर्मन करेगी पहले काम करते तै कर देते हैं कि हम युद को जीत पाएंगे नहीं जीत पाएंगे भगवान से पूछते हैं उसको राजा को विश्वास था कि भगवान से इस वेक्ति की कही ना कही मतलब connectivity है और ये सच में भग उच्छालना शुरू करते हैं उच्छालते हैं और जैसे उसको उच्छालते हैं तो नीचे कहते हैं उच्छालते वक्त कि अगर राजा हैड आगे तो भगवान ने काए तो जीतेगा और टेल आगे तो तो हारेगा जैसे उसी का जमीन पर गिरा उसमें हैड था राजा का इसे खतम इसको, सब निकल गए, सेना के साथ राजा जी ने पहले आकर्मन कर दिया, जो युद कई दिन तक चलना था, आप यकीन नहीं मानों कि दो-तिन दिन में इधर वाली सेना ने सब को खतम कर दिया, वापिस लोटा है, जब लोटने लगे तो वो भगवान का मंदिर जो उसे वो सिक्का राजा के हाथ में थमा दे, जिसमें दोनों तरफ हैड था, शोले मोवी नजर आ रही होगी इसमें, पर इसमें हैड जिसमें दोनों सिक्के में मतलब दोनों तरफ था, तो राजा को लगा ये क्या किया तुमने, उसने कहा कि राजा, एक चीज मैंने तिरे मैसुस की तिरा विश्वास युद्ध और जीवन विश्वास से ही चलता है विश्वास करो कि आप सब कुछ कर जाओगे विश्वास करो कि आप सब कुछ करने के लिए बने हो इसे के साथ अच्छे शब्दों के साथ अच्छे शब्द अपने दियूज करो और बढ़ते चले धन्यवाद बच्चो थेंक यू